Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज हम एक बहुत यमी Chutney Chutney आपके लिए लेकर आए हैं। उसमें जो INGREDIENTS हैं वो ये आपके सामने हैं। तीन टमाटर हैं, तीन हरी मिर्च ली हैं, पुदीना पत्ती आप देख सकते हैं मैंने धोकर ली है और वन फोर्थ cup में जितनी आ जाए उतनी है, छोटी छोटी फ्रेश हैं। एक चम्मच हमने चीनी ली है, आधा चम्मच हमने Bhuna Jeera लिया है, वन फोर्थ चम्मच हमने Kaala Namak लिया है, सफ़ेद नमक स्वाद के अनुसार। और मैं पहले अपनी वीडियोस में आपको बता चुकी हूँ कि मैं Imli pulp जो है वो ऐसे स्टोर करती हूँ। तो एक हम इसमें से क्यूब लेंगे इमली की, निकालकर वो लेंगे, और थोड़ा सा मैं यूज कर रही हूँ धनिए की पत्ती। ये है धनिए की पत्ती जो साफ करके हमने ले ली है धोकर। देखिए फ्रेश है, बहुत थोड़ी है, बस एक मुट्ठी में ऐसे आ जाए गीली होके उतनी है। इसको हम काट लेंगे और इसमें डाल देंगे। ये डंडियां भी इसमें अच्छी लगती हैं फ्रेश, अगर छोटी छोटी हैं तो। ऊपर से ये पुदीना डाल देंगे हम इसमें। अब हम इसमें ये इमली वाला पल्प डाल देंगे, Sugar डाल देंगे और ये सब नमक और Bhuna Jeera डाल देंगे। हरी मिर्च को हम तोड़कर डालेंगे, जितना तीखा आपको चाहिए। ये मेरी बहुत तीखी नहीं है मिर्च, तो हम तोड़ के इनको डाल देंगे। और टोमेटो का हम ये वाला पार्ट कट कर देंगे और इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बस सीधा टमाटर काट कर इसमें डाल देंगे। तो ये टमाटो जो है हम इसमें डाल देंगे कट करके। और बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। लाल टमाटर लीजिए बिल्कुल। अब हम इनको ग्राइंड करते हैं। तो चेक चेक कर लेते हैं। अभी हमें और थोड़ा सा इसको पीसना है, थोड़ा दरदरा है, आप देख सकते हैं। और ये देखिए हमारी ये Chutney बनकर तैयार है। बहुत अच्छी Chutney बनी है और ये khatti meethi chutney है। तो आइए करते हैं इसकी प्लेटिंग। बहुत ही यम्मी Chutney है, जरूर बनाइएगा और बताइएगा कि आपकी रेसिपी जो है वो कैसी बनी।
अब हम इसको एक पुदीने की पत्ती से गार्निश करते हैं। पुदीने की खुशबू है और इमली का टेस्ट है। आप यहाँ पर टेस्ट करके देख लेंगे, चख कर देखें जरूर कि आपकी जो Chutney है उसमें किस चीज़ की कमी है। Bhuna Jeera, चीनी, जो भी कम लगता है वो आप और ऐड कर सकते हैं। KhattiMethiChutney तैयार है। समोसे के साथ खाइए, टिक्की के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए। Thank you so much for watching my recipe.